I know all the feelings that we shared are in the past. Mm-hmm. And I know your relationships are never meant.
Hi friends and welcome back to my channel Riqalice. So guys, जैसे कि आपने टाइटल में पढ़ा होगा कि पाँच मिनट में party के लिए तैयार कैसे हूँ, makeup कैसे करें, तो चलिए video को स्टार्ट करते हैं। सो makeup को स्टार्ट करने से पहले हमें अपने फेस पर प्राइमर एंड मॉइस्चराइजिंग कर लेनी है। उसके बाद आपको फाउंडेशन अप्लाई करना है। तो यहाँ डॉट डॉट करके मैं फाउंडेशन अप्लाई कर रही हूँ और इसको मैं अच्छे से ब्लेंड करूँगी। गाइस, कोशिश कीजिए कि जो आप फाउंडेशन यूज़ कर रहे हैं वो आपकी स्किन से बिल्कुल मैच होना चाहिए, क्योंकि अगर आप ज़्यादा लाइट फाउंडेशन यूज़ करेंगे तो फिर वो अलग से दिखता है। इसलिए ऐसा यूज़ कीजिए जो कि पता ही ना चले कि हमने कोई फाउंडेशन लगाया है और आपका नेचुरल makeup लगे। तो फाउंडेशन को अच्छी तरीके से ब्लेंड कर लीजिए। मैं इस makeup को करने के लिए ज़्यादा प्रोडक्ट का यूज़ नहीं करूँगी। कंसीलर आप स्किप भी कर सकते हैं, बट मुझे कंसीलर की ज़रूरत है, इसलिए मैं कंसीलर को लगा रही हूँ। और जहाँ पर आपके थोड़े से स्पॉट्स हों आप वहाँ पर इसको लगा सकते हैं। और फिर कंसीलर को भी आप अच्छे से ब्लेंड कर लीजिए। और आई शेडो के लिए मैं यहाँ पर ब्राउन आई शेडो को यूज़ करूँगी, क्योंकि मुझे नेचुरल लुक चाहिए। मैं कोई भी ऐसा आई शेडो यूज़ नहीं करूँगी जिससे कि मेरा makeup अलग से दिखे कि मैंने makeup किया है। तो मैं यहाँ पर बहुत ही लाइट आउटर कॉर्नर से लेकर इनर कॉर्नर तक ब्राउन आई शेडो का यूज़ कर रही हूँ। अगर आप makeup से रिलेटेड और भी वीडियोस देखना चाहते हैं तो लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए हुए हैं, आप वहाँ से देख सकते हैं। एंड आई शेडो यूज़ करने के बाद मैं इसमें ब्राउन्जिंग करूँगी। सो गाइज़, अगर आपके पास ब्राउन्ज़र नहीं है तो आप ब्राउन आई शेडो का भी यूज़ कर सकते हैं। देख लीजिए कि video में मैं कितनी इजी तरीके से कर रही हूँ। आप ऐसे ही बहुत आसानी से ब्राउन्जिंग कर सकते हैं। ऐसे ही दोनों साइड में कर लीजिए। And my one of the favourite thing that कि हाइलाइटर इनर कॉर्नर्स में लगाना, ये मेरी बहुत ही पसंदीदा चीज़ है, तो ये मैं करती हूँ, इसलिए इनर कॉर्नर्स में हाइलाइटर लगा लीजिए। उसके बाद ब्लशिंग कर रही हूँ। और कुछ लोगों की प्रॉब्लम ये होती है कि वो बोलते हैं कि हमारा ब्लश अलग से मतलब लाल लाल गाल दिखते हैं, तो उसके लिए क्या करना है, आपको ब्लश लेना है अपने ब्रश में थोड़ा सा और फिर उसको डैप करना है और फिर लगाना है, जिससे क्या होगा प्रोडक्ट ज़्यादा आपके चीक्स पर नहीं जाएगा और अच्छी तरीके से लग जाएगा। अब जब ब्लश लगा लिया है उसके बाद मस्कारा लगा लीजिए एंड अपर लैशेज़ एंड साथ ही साथ लोअर लैशेज़ पर भी मस्कारा ज़रूर लगाइए। और अगर आपको अपनी आईब्रोज सेट करनी है तो कर सकते हैं, बट मुझे अपनी आईब्रोज़ को सेट करने की कुछ ख़ास ज़रूरत नहीं है, तो इसलिए मैं ये स्किप कर देती हूँ।
और एक बहुत ही इम्पॉर्टेंट बात जो कि सबको ध्यान रखनी चाहिए कि जब हम लोग ऑफ शोल्डर क्लॉथ्स पहनते हैं, टॉप पहनते हैं, तो उसमें अपने फेस पर और नेक तक makeup रखते हैं, बट जहाँ ज़रूरत है वहाँ नहीं लगाते। तो यहाँ पर लगाना बिल्कुल भी मत भूलिए। इससे क्या होगा, आपकी पूरी स्किन एक जैसी लगेगी, वरना ऊपर का हिस्सा makeup वाला लगेगा और नीचे का बेकार लगता है और लगता है। तो ये बात बिल्कुल भी मत भूलिए। एंड लास्ट में makeup को कंप्लीट करने के लिए मैंने यहाँ पर lipstick यूज़ की है। तो यहाँ पर मैं ब्राउन शेड की lipstick यूज़ कर रही हूँ। और lipstick को लगाने के बाद हमारा makeup ready है। हमने पाँच मिनट से कम में ही makeup कर लिया है। तो देख लीजिए फाइनल लुक हमारा। आप बहुत ही आसानी से बहुत ही कम टाइम में अच्छा makeup कर सकते हैं। और मैंने आपको ये बता दिया है कि कैसे कैसे कौन कौन से प्रोडक्ट आप यूज़ करेंगे तो आपका makeup कंप्लीट हो जाएगा। और अगर कोई भी प्रोडक्ट परचेज़ करना है तो फ्री शिपिंग पर आप हमारे कॉन्टैक्ट नंबर पर कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। तो अगर video पसंद आई हो तो लाइक शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए और मेरे चैनल को subscribe करना ना भूलिए। तो मिलते हैं अपनी नेक्स्ट video में, जब तक के लिए bye bye and take care.